हेलो फ्रेंड्स, गेहूँ आटे के इस्तेमाल से आज हम बनाने वाले हैं हेल्दी चटपटा सा नाश्ता, जो घर में आप किसी भी टाइम किसी भी समय बहुत कम सामान से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हम यहाँ पर डेढ़ कप गेहूँ का आटा ले रहे हैं। गेहूँ आटे को इस्तेमाल से पहले अच्छे से छान लीजिएगा एक बार। अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। जैसे हम पूरी या पराठे में नमक डालते हैं स्वाद अनुसार, सिर्फ उतना ही हमें नमक डालकर यहाँ पर आटे में नमक को अच्छे से मिक्स दे देना है। और अब पानी लेकर बिल्कुल पूरी पराठे रोटी बनाने के लिए जिस तरीके का आटा हम लगाते हैं बिल्कुल उसी तरीके का आटा हमें यहाँ पर लगाकर तैयार करना है। ना तो आटा ज़्यादा सख्त हो और ना ही ज़्यादा नरम हो। तो यहाँ पर मैंने बिल्कुल चपाती वाला आटा जैसे लगाते हैं इस तरीके से आटा लगाकर तैयार कर दिया है। अब इसको हम रख देते हैं रेस्ट पे। रेस्ट पे इसलिए कि हमें करना है एक छोटा सा काम। तो यहाँ पर मैंने एक कच्चा आलू ले लिया है जिसको मैंने अच्छे से धोकर छीलकर पहले से ही तैयार कर रख लिया है। अब लेंगे हम यहाँ पर ग्रेटर यानी कि कद्दूकस, और जो मोटी वाली साइड होती है उससे हमें यहाँ पर इसको ग्रेट करना है, जिससे जो हमारे लच्छे हैं वो मोटे-मोटे और लंबे आए, बिल्कुल इस तरीके से आप जैसे कि देख सकते हैं। और अगर आपके पास कोई दूसरा ग्रेटर है तो उसमें जो मोटी वाली साइड हो आप वहाँ से ग्रेट कीजिए और उसके बाद इनको दो से तीन पानी अच्छे से धो लीजिए और इस तरीके से छलनी में निकाल कर बिल्कुल एक्स्ट्रा पानी निकाल दीजिए, यानी लच्छे हमारे बिल्कुल सूखे हो जाने चाहिए। अब इसमें डालेंगे एक प्याज जिसको मैंने लंबे लंबे चॉप कर कर डाला है। साथ में डालेंगे यहाँ पर चिली फ्लेक्स, तो आधा चम्मच मैंने चिली फ्लेक्स ली है। आधा चम्मच ही हम यहाँ पर ले रहे हैं चाट मसाला, आधा चम्मच ले रहे हैं हम यहाँ पर गरम मसाला। आप यहाँ पर मसाले अपनी पसंद से भी ऐड कर सकते हैं, जो मैं डाल रही हूँ इसके अलावा भी। आधा चम्मच मैं यहाँ पर धनिया पाउडर लिया है, आधा चम्मच मैंने यहाँ पर मिर्च पाउडर लिया है, स्वाद अनुसार लीजिएगा आप मिर्च पाउडर, और स्वाद अनुसार ही डालेंगे नमक। मिर्च आप जितनी खाते हैं कम ज़्यादा उस हिसाब से आप ले सकते हैं। आधा चम्मच डालेंगे यहाँ पर कच्चा जीरा यानी खड़ा जीरा। अब इन सारे मसालों को यहाँ पर अच्छे से मिक्स दे देंगे। आप इसमें मैगी मसाला या फिर आप भुना हुआ जीरा पाउडर या फिर काली मिर्च पाउडर का उपयोग भी कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं। वैसे तो इन मसालों से ही ये जो हमारा नाश्ता है बहुत चटपटा सा बन जाएगा। और साथ में हम डाल देंगे यहाँ पर धनिया पत्ती खूब सारी कटी हुई। अब इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स दे देंगे और ये चटपटा आलू मसाला बनकर तैयार है। तो चलिए इसे रखेंगे एक साइड और आटे को देख लेते हैं। इतने में जो हमारा आटा है वो भी अच्छे से सेट हो गया है। तो इसको एक दो बार और मुक्की लगा के हम यहाँ पर अच्छे से प्लेन कर लेंगे यानी कि स्मूथ कर लेंगे। अब जितना हमारा ये आटा है इसमें से हम दो पार्ट कर रहे हैं। और हाँ, यहाँ पर मैं आपको एक टिप ज़रूर देना चाहूँगी, अगर आपके पास पहले से ही बचा हुआ आटा है तो आप उसमें नमक डालकर या आपके आटे में नमक पहले से ही है उसको भी आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये जो नाश्ता है बचे हुए आटे से भी आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो मैंने आधा आटा लेकर इसकी एक बड़ी सी रोटी यहाँ पर बना ली है। रोटी हमें ना ज़्यादा पतली रखनी है और ना ही ज़्यादा मोटी रखनी है, पर नॉर्मल जितनी हमारी रोटी है उस रोटी से थोड़ा बड़ी बनानी है। तो मेरा जितना बड़ा यहाँ पर चकला है उस हिसाब से मैंने उतनी बड़ी यहाँ पर रोटी ले ली है और उसके ऊपर मैं लगा रही हूँ यहाँ पर टमाटो केचप। आप टमाटो केचप की जगह हरी चटनी भी लगा सकते हैं अगर आपके पास टमाटो केचप नहीं है, या फिर दोनों चीज़ ही लगा सकते हैं, या फिर स्किप कर सकते हैं। पर बच्चों को केचप पसंद है तो मैंने केचप ही लगाया है। और साथ में जो हमने आलू मसाला बनाकर तैयार करा है उसको बीच में फैला दिया है। सिर्फ बीच बीच में फैलाना है, चारों तरफ के हमारे जो किनारे हैं वो छोड़ देने हैं। और एक तरफ से उठाकर हमें रोटी को इस तरह से फोल्ड कर देना है और दूसरी साइड से भी हमें इसको इस तरीके से फोल्ड कर देना है। तो चारों कोने हमने यहाँ पर रोटी के फोल्ड कर दिया और उसके बाद एक फोल्ड देकर और इसको दोबारा से फोल्ड कर देना है। तो ये देखिए इस तरीके से ये हमारा एक रोल बनकर तैयार हो गया। थोड़ा सा इसको हाथ से चपटा कर कर फैला दीजिए। इसी तरीके से बाकी बचे हुए आटे में से हमने दूसरा रोल भी बनाकर रेडी कर लिया है। अब यहाँ पर एक स्टीमर वाली छलनी लेंगे। आपके पास जो भी बर्तन हो स्टीम करने के लिए आप वो यहाँ पर ले सकते हैं और उसमें इसको यहाँ पर इस तरीके से लगा देंगे। लगाने से पहले हल्का सा तेल का हाथ लगा लीजिएगा बर्तन पे, जिससे ये आटे का रोल नीचे चिपके ना बर्तन पर। और 10 मिनट के लिए हम इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छे से पकने देंगे। और 10 मिनट में ये बहुत अच्छे से कुक हो गया है। आप देख सकते हैं जो हमारे गेहूं आटे का रोल है उसमें यहाँ पर कलर चेंज कर लिया है। तो चलिए इसे उतार कर अब हम ठंडा कर लेते हैं। इतने ठंडा होता है कर लेते हैं एक छोटी सी तैयारी। तो यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप गेहूं का आटा लिया है, थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डाला है और पानी डाल के मैं यहाँ पर इसका एक पतला घोल बना लूँगी। अब इसका इस्तेमाल क्या है चलिए आगे देख लेते हैं। पहले हम यहाँ पर रोल को देख लेते हैं। रोल हमारे इतने टाइम में ठंडे हो गए हैं, बहुत जल्दी ठंडे हो जाते हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता और नाश्ता भी झटपट बन जाता है। तो यहाँ पर रोल में से हम पीसेस कट कर रहे हैं। पीसेस हम यहाँ पर तीन या चार उंगली के डिफरेंस पे कट करेंगे। तो मैंने एक रोल में से यहाँ पर सिर्फ तीन ही पीस निकाले हैं और इसी तरीके से मैं यहाँ पर दूसरे वाला रोल भी कट कर लूँगी। इसमें से भी मैंने यहाँ पर तीन ही पीस निकाले हैं। तो ये देखिए कितनी अच्छे से हमारे इन पीसेस में जो लेयर है वो आई है। और उसके बाद उस पीस में से भी हम तिरछा करके दो पीस बना लेंगे बिल्कुल इस तरीके से। तो जितने यहाँ पर हमारे रोल में से पीस निकले हैं सब में से हम इसी तरीके से कट कर कर सारे पीस निकाल लेंगे। और उसके बाद जो गेहूं आटे का हमने घोल बना के रखा हुआ है, एक एक पीस इसमें डिप करेंगे बिल्कुल इस तरीके से। और यहाँ पर कढ़ाई में मैंने दो चमचे तेल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। फ्लेम को मैंने यहाँ पर मीडियम टू हाई रखा है। और उसके बाद इसमें एक एक पीस कर कर हम इस तरीके से यहाँ पर डाल देंगे। तो जितना बड़ा बर्तन ले रहे हैं उसमें जितना स्पेस है उसके हिसाब से ही आप इसमें पीसेस डालिएगा, जिनको हम सुविधा अनुसार अच्छे से अलट पलट पाएँ। तो यहाँ पर देखिए डालते ही बहुत अच्छे से नीचे से हमारे नाश्ते ने कलर चेंज कर दिया है और बिल्कुल डिफरेंट और यूनिक नाश्ता है। अगर आप समोसा कचौरी खाने के शौकीन हैं तो आपको ये नाश्ता बहुत पसंद आने वाला है। और अलट पलट कर और ये देखिए हमने इस नाश्ते को रेडी भी कर लिया है। कितना अच्छा कलर आया है, सच में बच्चे क्या घर में सभी खुश होने वाले हैं। आप इस नाश्ते को मेहमानों के सामने भी सर्व कर सकते हैं।
एकदम अलग ही तरीके का नाश्ता है। ऐसा लग रहा है जैसे ब्रेड पकोड़े हैं, पर ये ब्रेड पकोड़े हमारे बने हुए गेहूं आटे के हैं और साथ में ये नाश्ता सुपर क्रिस्प है। तो आज की अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.